Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ threading tutorial on my real bride. मैंने इनका ब्राइडल makeup किया था और मेरे पास इनकी प्री ब्राइडल की बुकिंग नहीं थी। प्री ब्राइडल इन्होंने घर पर ही कर रखा था, पर जब ये makeup करवाने आए तो इन्होंने threading नहीं करवा रखी थी। तो मैंने इनसे पूछा कि आपने threading क्यों नहीं करवाई, तो ये बोले कि मैम आप जैसा मेरा आइज makeup करेंगे उस हिसाब से threading करवा दो, कर दें। पर मैंने इनको बोला कि आपको दो तीन दिन पहले आना चाहिए था, अगर आपको मेरे हिसाब से threading करवानी थी तो कम से कम दो तीन दिन पहले आ जाते। तो ये बोले मेरे पास इतना टाइम नहीं था। तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, अब मैं इनकी threading कर रही हूँ और threading में इनके लास्ट में कट भी है, तो उस कट को ध्यान में रखते हुए हमने इनकी मोटी मोटी threading ही बनाई है, क्योंकि अगर हम उस कट को निकाल देते तो इनकी threading काफ़ी बारीक हो जाती और मुझे makeup में एक अच्छा सा लुक देना था और इनके फेस की नीड के अकॉर्डिंग मैंने इनकी threading की है और उस कट को ध्यान में रखते हुए भी threading की है ताकि threading पीछे से ज़्यादा पतली ना हो जाए। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से मैंने उस कट को कवर किया है। सबसे पहले मैंने ऊपर के हेयर निकाले हैं और आजकल क्या है, makeup में सबसे ज़्यादा ट्रेंड में आर्च शेप threading है। आर्च में ही makeup किया जाता है, आर्च में ही शेप दी जाती है। और ये जो मेरी क्लाइंट है इनकी ऑलरेडी आर्च शेप हो भी रही थी। सॉफ्ट आर्च मैंने इनका बनाया, ज़्यादा शार्प आर्च नहीं बनाया क्योंकि इनके नैन नक्श ऑलरेडी काफ़ी तीखे हैं। अगर मैं इनकी ज़्यादा शार्प वाली threading बनाती तो वह अच्छी भी ना लगती और पीछे वाले हमें कट को भी देखना था। और बस एक्स्ट्रा ही हेयर रिमूव किए हैं, ज़्यादा शेप देने के चक्कर में नहीं पड़ना अगर आपके पास कोई टाइम के टाइम threading करवाने आता है, क्योंकि अगर क्लाइंट की स्किन सेंसिटिव है, जैसे कि इनकी स्किन सेंसिटिव है, बार बार जहाँ जहाँ धागा लगेगा वहाँ वहाँ स्किन रेड होती चली जाएगी। तो इसलिए मैंने ज़्यादा इनकी threading नहीं बनाई, बस हल्के फुल्के हेयर्स निकाल कर एक अच्छी सी शेप दे दी है जैसा कि मुझे makeup करना था। प्रॉपर तरीके से इनकी threading हो चुकी है वन साइड की। दूसरी साइड में देखिए इनके फ्रंट पर हेयर्स काफ़ी कम है, बस उन हेयर्स को हमने छोड़ दिए हैं और उससे आगे के हेयर रिमूव कर दिए हैं और वहां पर हल्की सी शेप दे दी है। और उस साइड हमारे कट था तो बैक साइड की मैंने जो threading थी काफ़ी मोटी रखी थी, उस कट को ध्यान में रखते हुए इस साइड के भी हेयर मैंने रिमूव नहीं किए क्योंकि मुझे यहाँ पर भी थोड़ी मोटी threading ही रखनी पड़ेगी जैसा कि मैंने उस साइड किया था। तो बातें करते करते इनकी ऑलमोस्ट threading कंप्लीट होने वाली है। गाइज, अगर आप इनके makeup की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है पमी ब्यूटी पार्लर, जिस पर मोस्टली जो वीडियो है makeup से रिलेटेड अपलोड की जाती हैं। अगर आपको makeup की वीडियो देखने में इंटरेस्ट है तो आप मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मेरे इस चैनल पर पार्लर में जो भी काम होता है, bleach, facial, waxing, threading, every topic से रिलेटेड वीडियो अपलोड की जाती हैं।
अगर वह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और जो लोग मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वो मेरे चैनल पर कमेंट जरूर करें कि उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, तो मुझे भी पता चले कि कौन-कौन मेरे इस चैनल के सब्सक्राइबर उस चैनल पर जुड़ रहे हैं। तो इनकी Threading का ऑलमोस्ट प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है। Thanks for watching, thank you so much. तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.